Hey you all beautiful people over there, I'm Riya here and welcome to my channel. आज के वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ बहुत ही easy, टेस्टी और झटपट बनने वाली कुछ recipes.
ये चीज़ी पोटैटो पैनकेक्स एक बहुत ही डिलीशियस रेसिपी है। ये ऊपर से क्रिस्पी है और अंदर से सॉफ्ट और चीज़ी है। ये रेसिपी के लिए बहुत ही कम चीजें लगती है। जैसे कि यहाँ पे मैंने लिए है 4 उबले हुए आलू और इनकी मैंने स्किन निकाल ली है। यहाँ पे मीडियम साइज बोल में मैंने लिया है श्रेडेड मोज़रेला चीज। आप चाहिए तो कौन सा भी चीज यूज कर सकते हैं, लेकिन वो ग्रेट करके लीजिए। यहाँ पे मैंने ली है 4 टेबलस्पून भर के कॉर्न स्टार्च पाउडर। अभी हमें उबले हुए आलू को अच्छी तरह से मैश करके लेना है। मैं ये ग्रेट करके ले रही हूँ ताकि एक भी लंप ना छूटे। आप चाहिए तो हाथ से भी कर सकते हैं। अभी इसमें जाएगा कॉर्न स्टार्च और स्वादानुसार नमक। इन सब चीजों को अच्छी तरह से मिक्स करके हाथ से गूंदना है, क्योंकि हमें सॉफ्ट डो बनाना है। चाहिए तो आप थोड़ा सा oil भी यूज कर सकते हैं ताकि ये चिपके नहीं और सब चीजें अच्छे से मिलके आ जाए। ये चीज को थोड़ा सा स्पाइसी बनाने के लिए मैं इसमें डाल रही हूँ थोड़े से रेड चिली फ्लेक्स और थोड़ा सा रेडीमेड सीजनिंग। आप चाहिए तो इसमें थोड़ी सी कटी हुई हरी मिर्च या मिरी पाउडर भी डाल सकते हैं। अभी हम ये आलू के मिक्सचर के छोटे बॉल्स बना लेंगे। ये चीजी पोटैटो पैनकेक्स थोड़े से pattice जैसे हैं। इसके लिए आप एक बात ध्यान में रखिए, जब भी आप इसे pattice का शेप देते हो तो छेद मत छोड़िएगा, क्योंकि इसके अंदर है चीज जो गर्म होने के बाद मेल्ट हो जाएगा और फिर वो बाहर आ सकता है। आप चाहिए तो हाथ को थोड़ा सा तेल लगा सकते हैं और इसे अच्छी तरह से बंद कीजिए और हल्का सा दबाइए, ज्यादा दबाना मत, और इसे राउंड शेप दीजिए। अभी फ्राइंग पैन में हम थोड़ा सा तेल गरम करके उस पर डालेंगे चीजी पोटैटो पैनकेक्स। इन्हें हमें दोनों तरफ से हल्का सा गोल्डन ब्राउन करना है। ये एक कोरियन रेसिपी है, ओरिजिनली ये स्वीट होती है। अभी ये दोनों तरफ से गोल्डन ब्राउन हो गए हैं और तैयार है खाने के लिए। इसे आप गर्मा गर्म खाइए अपने पसंदीदा सॉस, चटनी या मेयो डिप के साथ।
और इनमें से कुछ recipes पारंपरिक हैं जो हमें होटल के मेन्यू में कभी भी नहीं मिलेगी, लेकिन इन्हें हम आसानी से घर पे बहुत ही कम चीजों के साथ बना सकते हैं और बहुत ही डिलीशियस होती है। आप इन्हें जरूर एक बार ट्राई करके देखिए and I am sure you will love it.
ये सिंगदाने की सब्जी महाराष्ट्र के सातारा और खानदेश साइड की पारंपरिक सब्जी है। बनाने में बहुत ही easy है, टेस्ट में स्वादिष्ट है और झटपट और फटाफट बनती है। और इसके लिए जो 3 चीजें लगती है वो हमारे घर में हमेशा होती है।
ये सब्जी के लिए सिर्फ 3 मेन चीजें लगती है, जैसे कि लहसुन के 2 बड़े टुकड़े। ये सब्जी में थोड़ा सा प्याज ज्यादा लगता है तो वो ज्यादा टेस्टी होती है, तो यहाँ पे मैंने एक बड़ा प्याज लिया है और एक कटोरी सिंगदाना। ये सिंगदाने को मैंने अच्छे से रोस्ट किया है, सेक के लिया है। आप देख सकते हैं थोड़ा सा मैंने लाइट ब्राउन किया है, तो आपको भी ऐसे ही ब्राउन करना है, ब्लैक नहीं करना है, जलाना भी नहीं है। यहाँ पे मैंने प्याज को कट करके लिया है और सिंगदाने को मिक्सी में घुमाया है। यहाँ पे एक बात ध्यान में रखिए, सिंगदाने को मिक्सी में घुमाते टाइम हल्का हल्का मिक्सी में घुमाइए, क्योंकि यहाँ पे हमें सिंगदाने की पाउडर भी नहीं चाहिए और एकदम मोटा सिंगदाना भी नहीं चाहिए। इसके बाद कढ़ाई में थोड़ा सा तेल गरम करके मैंने डाली है थोड़ी सी राई और उसके बाद में क्रश किया हुआ लहसुन। बाद में इसमें डालेंगे कटे हुए प्याज और इनको oil में अच्छे से भूनना है, अच्छे से ट्रांसलूसेंट होने तक हिलाना है। प्याज में थोड़ा सा नमक डालेंगे तो प्याज जल्दी पक जाते हैं और अभी हमारे प्याज ट्रांसलूसेंट हो गए हैं, तो अभी हम इसमें डालेंगे थोड़ी सी हल्दी और स्वादानुसार लाल मसाला। ये मेरा रेगुलर लाल मसाला है जिसमें थोड़ा सा गरम मसाला भी होता है। इसके साथ में आप चाहिए तो थोड़ा सा कांदा लहसुन मसाला भी डाल सकते हैं। अभी इन सब चीजों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और oil में 1 मिनट के लिए अच्छे से भूनेंगे ताकि oil सेपरेट हो जाए और इसका कलर भी थोड़ा सा चेंज हो जाए। अभी हम इनमें डालेंगे पिसे हुए सिंगदाने और इसको भी हम 1 मिनट के लिए अच्छे से भूनेंगे। इसमें थोड़ा सा ही नमक डालेंगे क्योंकि प्याज सौटे करने के टाइम हमने ऑलरेडी थोड़ा नमक डाला था। और इसके बाद में हम डालेंगे 1 कप पानी और इसे कवर करके धीमी आंच पे 10 से 12 मिनट हम इसे पकाएंगे। आपको अगर पानी थोड़ा कम लग रहा है तो इसमें थोड़ा सा और पानी डाल के आप पका सकते हैं। मुझे ये सब्जी थोड़ी सी गाढ़ी अच्छी लगती है, तो ये सब्जी जब ठीक हो जाए, साइड से oil थोड़ा सेपरेट हो जाए और इसका कलर ब्राउनिश रेड हो जाए तो आप गैस को बंद कर दीजिए। अगर आप मैदा खाते हो तो ये सब्जी के साथ आप बॉइल्ड एग अलग से लीजिए, क्योंकि ये सब्जी के मसाले के साथ ये ज्यादा ही डिलीशियस लगता है। और ये सब्जी को आप खा सकते हैं भाकरी, रोटी, चपाती, डोसा और उत्तपा के साथ भी।
और आपको अगर वो अच्छी लगती है तो आप अपने फ्रेंड्स और फैमिलीज के साथ इन recipes को शेयर कीजिए और मुझे comment box में बताइए आपको इनमें से कौन सी रेसिपी बहुत अच्छी लगी।
ये सूफले ऑमलेट बनाने में बहुत ही easy है और सुपर सॉफ्ट और सुपर फ्लफी है।
हम जो हमेशा ऑमलेट बनाते हैं वही सेम चीजें इस ऑमलेट को भी लगती है, सिर्फ इसकी खूबी अंडे का मिक्सचर फेंटने में है। और अभी आप देख सकते हैं कि बाद में ये ऑमलेट कितना फूल जाता है। तो चलिए शुरुआत करते हैं। यहाँ पे मैंने 2 मैदा लिए हैं और उसमें सिर्फ नमक और हल्दी डाली है। आपको अगर चाहिए तो प्याज या मसाला भी डाल सकते हैं। आपको ये मिक्सचर अच्छी तरह से फेंटना है और इतना फेंटना है कि ये डबल हो जाए। आप अगर हाथ से कर रहे हैं तो करीबन आपको 10 मिनट लगेंगे और अगर ब्लेंडर या मिक्सर से कर रहे हैं तो वो जल्दी हो जाएगा। अभी मैंने सॉस पैन में थोड़ा सा बटर और तेल लिया है ताकि बटर जले नहीं, और पूरे सॉस पैन को अच्छे से स्प्रेड करना है। स्टार्टिंग से यह ऑमलेट हमें धीमी आंच पे ही करना है क्योंकि तो ही यह ऑमलेट अच्छे से पक जाता है। मैंने इस पे अभी थोड़ी काली मिर्च पाउडर और चीज डाला है और फिर हम इसे ढक के धीमी आंच पर 5 मिनट तक पकाएंगे। ओरिजिनली ये ऑमलेट पलटते नहीं है, इसके ऊपर की साइड धीमी आंच पे अपने आप पक जाती है, लेकिन आपको अगर ये पसंद नहीं है तो आप इसे पलट भी सकते हैं। आप देख सकते हैं कि ये ऑमलेट अच्छी तरह से फूल गया है, एकदम केक की तरह लग रहा है और बहुत सॉफ्ट भी हो गया है। जब भी हमें इसे निकालना है तभी साइड से हम थोड़ा सा oil छोड़ देंगे ताकि ये इजीली निकल के आ जाए। तो ये है अपना सूफले ऑमलेट। ये एकदम फ्लफी है, लाइट है और आप देख सकते हैं कि कितना फूल गया है। तो एक बार इसे जरूर ट्राई कीजिए और आपको अगर चाहिए तो थोड़ा सा oil डाल के दोनों तरफ से इसे अच्छे से सेक लीजिए और एंजॉय कीजिए आपके ब्रेकफास्ट में। यह है दूसरी पारंपरिक Daal Baigan की सब्जी जो फटाफट बनती है, टेस्टी है और कम चीजों वाली है। इसे आप खाइए ये भाकरी के साथ या रोटी के साथ। और साथ में मुझे मिर्ची बहुत पसंद है जो थोड़ी सी खट्टी है और थोड़ी सी तीखी। ये मिर्ची भी फटाफट बनती है और इसकी रेसिपी भी मैंने वीडियो के एंड में दी है। ये सब्जी को सिर्फ 3 चीजें लगती है, एक लहसुन का बड़ा टुकड़ा, 4 छोटे या मीडियम साइज के बैंगन, और यहाँ पे ये बैंगन आप कौन से भी ले सकते हैं। और ये आधी कटोरी चना दाल मैंने आधे घंटे पहले भिगो के रखी थी। अभी आपको बैंगन को कट करना है। अगर छोटे बैंगन है तो 4 टुकड़े और मीडियम साइज के हैं तो 8 टुकड़े। बाद कढ़ाई में थोड़ा सा तेल गरम करके आपको डालनी है 1/4 चम्मच राई, और ये राई फूलने के बाद आपको डालना है ये लहसुन। और जैसे ये लहसुन अपना रंग बदलेगा आपको डालनी है थोड़ी सी हल्दी और आपके स्वादानुसार लाल मसाला, और मेरे मसाले में गरम मसाला ऑलरेडी है। इसके बाद में इसमें डालिए भिगोई हुई चना दाल, कटे हुए बैंगन और स्वादानुसार नमक। हल्के हाथ से इसे घुमाइए ताकि ये सब मसाले में अच्छी तरह से मिक्स हो जाए। अभी इसमें डालिए 1 कप पानी और इसे ढककर धीमी आंच पे 8-10 मिनट के लिए पकाइए।
आपको अगर पानी कम लग रहा है तो थोड़ा सा और पानी आप डाल सकते हैं, लेकिन एक बात ध्यान में रखिए, ये बैंगन और दाल पूरी तरह से गलनी नहीं चाहिए, थोड़ी सी बाइट साइज होनी चाहिए, तो ही ये सब्जी बहुत अच्छी लगती है।
चटपटी चटनी अभी बनाते हैं चटपटी मिर्ची, जो बनाने में बहुत ही
ये हल्की सी तीखी और चटपटी पिकल्ड मिर्ची बनाने में बहुत ही easy है, झटपट है और ये बना के आप इसे फ्रिज में 8-10 दिन के लिए रख सकते हैं। कभी आपने सब्जी नहीं बनाई हो तो आप ये रोटी के साथ भी खा सकते हैं या कभी-कभी अचार की जगह पे। यहाँ पे मैंने ली है आधा किलो हरी मिर्च, जो एकदम कम तीखी है और जिसमें बीज भी बहुत ही कम है। इसके लिए मैंने इसके सीड्स नहीं निकाले हैं। इसको हम बीच में से कट करेंगे, लेकिन सेपरेट नहीं करेंगे, सिर्फ स्लिट देनी है। यह है पाव कटोरी सिंगदाना, जो मैंने रोस्ट करके मिक्सी में लगाया था, लेकिन इसकी एकदम पाउडर नहीं करनी है। यह है चाट मसाला पाउडर और अमचूर पाउडर। भले मुझे दोनों मसाले लगते हैं, लेकिन इसमें से कोई भी एक मसाला चलेगा, क्योंकि ये मिर्ची खट्टी अच्छी लगती है। अभी कढ़ाई में oil गरम करके उसमें हम डालेंगे पाव टीस्पून हल्दी पाउडर और क्रश किया हुआ रोस्टेड सिंगदाना और इसे हम अच्छे से मिलाएंगे। उसके बाद डालेंगे 2 टीस्पून चाट मसाला। मुझे थोड़ा खट्टा ज्यादा पसंद है, लेकिन आपको अगर कम चाहिए तो आप कम डाल सकते हैं। अभी इसमें हम डालेंगे ये मिर्ची और ये मिर्ची को ये मसाले के साथ अच्छे से मिक्स करके लेंगे। ये पूरा मसाला ये मिर्ची को अच्छी तरह से लगना चाहिए। अभी इसमें हम डालेंगे स्वादानुसार नमक, लेकिन एक बात ध्यान में रखिए, इसमें ऑलरेडी हमने चाट मसाला डाला है तो नमक थोड़ा सा ही डालिए। और इसके बाद में 1 टीस्पून अमचूर पाउडर। लेकिन आपको अगर ज्यादा खट्टा पसंद नहीं है या आपके पास अमचूर पाउडर नहीं है तो ये नहीं डालेंगे तो भी चलेगा, क्योंकि हमने ऑलरेडी चाट मसाला डाला है। थोड़ा सा ही पानी डालना है, ज्यादा पानी नहीं डालना है। और फिर इसे ढक के धीमी आंच पे 7-8 मिनट के लिए पकाएंगे, ताकि ये मिर्ची थोड़ी सी नरम हो जाए, पक जाए और पानी पूरी तरह से सूख जाए। इसमें चाहिए तो आप थोड़ा सा और तेल डाल सकते हैं ताकि ये मिर्ची ज्यादा दिन तक टिकी रहे। ये रेसिपी को आप एक बार जरूर ट्राई कीजिए एंड I am sure कि आपको ये बहुत पसंद आएगी। और अगर पसंद आई तो मुझे comment box में बताइए और इस रेसिपी को आपके फ्रेंड्स और फैमिली के साथ जरूर शेयर कीजिए।